बॉलेवुड सितारों से लेकर राजनेताओं की कई बार ऐसी वीडियो और सबूत सामने आये हैं जिनसे उनकी जी के वीक होने का पता चला है जिनका सोशल मीडिया पर भी जमकर मजाग बनाया गया है लेकिन इस बार ये गलती किसी छोटे मोटे नेता से नहीं बलकि देश के प्रदान मंत्री नरेंद मोदी से हुई है जिनकी हिंदी का सोशल मीडिया पर अब मजाग बनाया जा रहा है और विपक्षी पार्टिया उनकी चुटकी ले रही है जिहां नेपाल की दो दिवस्य राज के यात्रा पे पहुचे पियम मोदी एरपोर्ट से सीधे हिंदू देवी सीता के नाम पर बने जान की मंदिर पहुचे थे पियम मोदी नेपाल के जनकपूर में बीसवी सदी के प्रसिज जान की मंदिर में विशेश पूजा अर्चना भी की वही मोदी ऐसे पहले प्रदान मंत्री है जिनोंने यहां पूजा की है इसे दुरान पीम मोदी ने जानकी मंदिल में विजिटर बुक में लेखा जनपूर धाम जाने की मेरी लंबे समय की इच्छा पूरी हो गई यहें मेरे लिए इस तीर्थ स्थल पर आने का इक यादगार अनुभव है जो नेपाल और भारत के लोगों के दिल में एक विशेश स्थान रखता है हाला कि पीएम मोदी ने अंत में जब इस बुक में जै सिया राम लिखा तो वे गलती कर बैठी उन्होंने माता सिया की मात्रा गलत लगा दी जिसके बाद वो विपक्षी नेताओं के निशाने पर आ गए जिहां कॉंग्रेस के नेता और पूर्व केंद्रे मंत्री आर्पिएन सिंग ने इस पर चुटकी लेते हुए कहा पीएम जो सीता के नाम की दुहाई देते हैं वो पीएम सिया माता नाम ठीक से नहीं लिख सकते उन्होंने कहा कि पडोसियों के साथ हमारी विदेशी नीती कहा गई बता दे अब ये तस्वीर सोशल मीडिया पर भी खूब वाइरल हो रही है वाइरल किडा नियूज